तो काम मेरा जो है वो शुरू हो चुका है। प्लीज़ ये हालत को देख के इग्नोर कीजिएगा क्योंकि मैंने हेयर मास्क लगाया है। क्या क्या ऐड करके कैसे बना के हेयर मास्क लगाया है वो आप लोगों को मैं नेक्स्ट ब्लॉग में शेयर करूँगी। आज के ब्लॉग में टोटली बेस्ड होगा क्लीनिंग रूटीन का एंड इसलिए मैं आज के ब्लॉग को ज़्यादा लंबा करते ना ना करते हुए मैं जल्दी से क्लीनिंग ब्लॉग ही शेयर करूँगी। हेयर मास्क का वीडियो जो है कल आएगा। एंड uh, बता दूँ, कल ही आप लोगों ने देखा कि मैंने बहुत ही लंबा ब्लॉग कर लिया था, तो इसलिए मुझे ब्रेक करना पड़ा था। कल के ब्लॉग में मैंने आप लोगों को रूटीन शेयर नहीं कर पाई, तो आज के दिन, मतलब दिन तो आज ही है, मैंने नहाया तो नहीं है, वो वाला जो ड्रेस है ना वो थोड़ा सा मुझे टाइट हो रही थी तो वो मैंने चेंज कर लिया है, ये वाला पहन लिया है। एंड अब मैं लंच भी कर रही हूँ, साथ ही मतलब लंच की भी तैयारी कर रही हूँ और साथ ही साथ जो है मेरा जो क्लीनिंग रूटीन है वो भी कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने बाब वहाँ जो साइड में सारे जो कपड़े रखे हुए हैं जिसको मैंने पहले दिखाया था आप लोगों को, तो उसमें से मैंने जो है बाबू के कपड़े जो है छांट लिए हैं, फोल्ड भी कर लिए हैं। अब मैं बाबू के जो बॉक्स है ना, रेड कलर का बॉक्स, उसमें रख देती हूँ ताकि बाबू का जो सारा जो कपड़े हैं वो सॉर्टेड हो जाए। बाबू का जो कपड़ा है उसको भी मैंने रेड बॉक्स में रख दिया है। होप आप लोगों को आवाज़ आ रही होगी। तो चलिए किचन में मैं आप लोगों को थोड़ा पहले ओवरऑल लुक शेयर कर देती हूँ। तो अभी के लिए किचन जो है मेरा ऐसा लग रहा है। यहाँ का पूरा ही मुझे चेंज करना है, ये भी साइड में हटाना है, बर्तन का ये भी हटाना है, फिर रैक जो है मुझे शिफ्ट करना है। ऊपर तो मैं टंगा नहीं पा रही हूँ, कुछ भी रीज़न हो मैं आप लोगों को बाद में बताती हूँ। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करके जल्दी से काम पहले शुरू कर लेते हैं।
तो सबसे पहला जो है ये सारे सामान को हमें हटाना है, then उसके बाद ही मैं सेट कर पाऊँगी। तो धीरे धीरे जो जो सामान था यहाँ पे फैला हुआ पड़ा तो वो सारे सामान को मैं सबसे पहले शिफ्ट करूँगी। तो जो सामने वाला रूम है, जो हमारा बेडरूम है, उसको मैंने अच्छे से झाड़ू पोछा कर लिया है। Then उसके बाद साइड साइड में ही मैं सारी चीज़ों को रख रही हूँ ताकि वो वाला रूम भी मेस ना क्रिएट हो जाए। तो सबसे पहले यहाँ का जो बर्तन था टब में वो मैंने हटा दिया। Then यहाँ पे चेयर में सारे कपड़े थे वो मैंने हटा दिया है। एंड लेफ़्ट साइड में थोड़े बहुत जो कपड़े हैं वो मैं बाद में फ़ोल्ड कर रही हूँ, वो आप लोगों को आगे ब्लॉग में देखने को मिल जाएगा। तो हाथों हाथ ही मैं क्लीन कर रही हूँ एंड हाथों हाथ ही मैं यहाँ पे झाड़ू भी लगा ले रही हूँ ताकि अलग से मुझे टाइम निकाल के झाड़ू नहीं लगाना पड़े, क्योंकि लेट भी बहुत हो जा रही है, क्योंकि ऑलमोस्ट ढाई तीन बज रहे हैं एंड ढाई तीन बजे से मैंने क्लीनिंग स्टार्ट किया है। एंड साथ ही साथ लंच भी प्रिपेयर कर रही हूँ, as you all know mention किया मैंने पहले ही आप लोगों को ब्लॉग में। तो कूलर मैंने हटा लिया है, कूलर के ऊपर जो हमारा बिस्तर रखा हुआ था, मतलब एक्स्ट्रा बेडशीट, एक्स्ट्रा कंबल, फिर पिलो, ये सारे चीज़ों को हटा के मैंने वहाँ पे सबसे पहले अच्छे से दीवार के तरफ से झाड़ू लगा लिया है पूरा फ्लोर में। Then उसके बाद मैं करने वाली हूँ ये जो बेंच है ना, जिसमें मैं अपना मेकअप का सामान, थोड़े बहुत हमारे ड्रम रहते हैं पानी का, मतलब कैन जिससे हम लोग नॉर्मल पानी लेते हैं, एंड मटके में तो थोड़ा ठंडा पानी रहता है, तो वो सारी चीज़ों को मैंने सबसे पहले हटा लिया है। एंड बेंच को मैं शिफ्ट करने वाली हूँ इस तरफ, येस गाइज। एंड इसके ऊपर जो सारे कपड़े टंगे हुए हैं वो सारे कपड़े को मैं हटाने वाली हूँ, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, ताकि यहाँ पे कोई कपड़ा ना रहे। एंड यहाँ पे नॉर्मल सारी चीज़ें जो बेसिक चीज़ें हैं, बाबू के बैग, बाबू के खिलौने, छोटे छोटे साइड बैग्स, ये सब ही मैं यहाँ रख पाऊँ। तो सबसे पहले देख पा रहे हो कि बेंच में मैंने प्लास्टिक बिछा दिया है। Then उसके बाद जो है इसका कवर बिछाऊंगी मैं, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो। एंड मैंने अच्छे से यहाँ पे सेट कर लिया है कवर को, क्योंकि बेंच है गंदा दिखता है तो थोड़ा कवर करके रखूँगी तो अच्छा लगेगा। Then उसके बाद मैं कर रही हूँ यहाँ पे पील जो कूलर है, कूलर को उसके साइड में रख दे रही हूँ। तो कूलर के ऊपर में मुझे जो सारा सामान रखना है, जैसे कि पिल्लोज़ एंड ब्लैंकेट्स, ये सारे चीज़ों को मैंने रख दिया था। Then मुझे याद आई कि मैंने कूलर में कवर नहीं चढ़ाया है, मतलब कपड़े से मैंने नहीं ढका है। तो मैंने सबसे पहले कपड़ा लिया एंड कूलर को अच्छे से कवर किया, क्योंकि कूलर को भी कवर करके रखना ज़रूरी है, नहीं तो गंदा हो जाएगा। तो इसलिए मैंने इसको पहले सबसे पहले कवर किया। Then उसके बाद जो ब्लैंकेट एंड पिलोज़ हैं एक्स्ट्रा वाले, वो मैंने रख दिया है, उसको अच्छे से ढक दिया है, क्योंकि ये अभी यूज़ नहीं हो रहा है, विंटर सीज़न तो कब का चली गई है। तो एक्स्ट्रा जो कप एक्स्ट्रा जो बिस्तर है जो हम लोग नीचे बिछाते हैं नीचे सोने के लिए, वो भी मैंने यहाँ पे सेट कर लिया है एंड इसको भी हमने अच्छे से ढक दिया है ताकि थोड़ा सा डिसेंट लुक दे। Then उसके बाद बाकी के काम को आगे बढ़ाएंगे। तो अब बेंच को मैं सेट करने वाली हूँ। बेंच में सबसे पहले जो जो सामान मैंने पहले ही रखा हुआ था, मेकअप ज्वेलरी मेरे पास रखने का और जगह नहीं है, तो ये बेंच में ही मैं रखती हूँ थोड़े से सेट करके बॉक्स में, जिस बॉक्स को मैं परचेज़ करती हूँ ऑनलाइन, मतलब नायका पर्पल वाले जो बॉक्स आते हैं उसी में मैंने सारा कुछ रखा हुआ है, तो वो मैंने सेट कर दिया है वहाँ पे। मैं फिर मेरा यहाँ पे हेयर ड्रायर है, बाकी चीज़ें हैं। Then finally मैं जो पानी का कैन है वो भी सेट कर लूँगी। एंड फाइनली हमारा ये पोर्शन, ये एरिया जो है परफेक्टली ऑर्गेनाइज्ड हो चुका है। कैसा लग रहा है ऑर्गेनाइज्ड होके कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब बाकी का काम को भी जल्दी से निपटा लेते हैं, ज़्यादा देरी ना करते हुए। एंड लंच मेरा ऑलमोस्ट प्रिपेयर्ड हो चुका है। तो फिर यहाँ पे जो सारे कपड़े थे जो चेयर में रखे हुए थे वो मैं हाथों हाथ ही फोल्ड करने वाली हूँ, क्योंकि अलग से फिर मैं रख दूँगी बाद में फ़ोल्ड करने के लिए, तो फिर और ज़्यादा लेट हो जाएगा एंड डिले हो जाएगा। एंड इतना सारा काम करने के बाद मुझे तो और ज़्यादा हिम्मत नहीं होती है ऐसे फिर से दोबारा से काम स्टार्ट करने के लिए, तो इसलिए हाथों हाथ में मैं सेट कर लेती हूँ इन सारे कपड़े को one by one. And guys आप लोग सोच रहे होगे कि मैं सारे जो ब्लॉग है उसको फास्ट फॉरवर्ड करके क्यों दिखा रही हूँ, नहीं दिखाऊंगी फास्ट फॉरवर्ड करके। तो ब्लॉग है मेरा बहुत ज़्यादा लंबा, चालीस पचास मिनट का, तो उसका जो है मुझे सारा कुछ ही आप लोगों के साथ शेयर करना है, तो इसलिए मैं सोच रही हूँ सारा कुछ शेयर करूँगी, बट फर्स्ट फॉरवर्ड में थोड़ा सा शेयर करूँगी, तो आप लोग डिटेल्स में देख भी पाओगे, जान भी पाओगे एंड अच्छा भी आप लोगों को लगेगा कि मैंने डिटेल में कैसे क्लीन किया। देन उसके बाद साइड में बहुत सारे बैग्स में मेरे पुराने कपड़े हैं जो कि मुझे डोनेट कर देना है या किसी को दे देना है, तो वो सब मैंने अलग से निकाल लिया है, बैग में भर लिया है। एंड यहाँ का जो पोर्शन है वो सबसे पहले मैं झाड़ू लगा लूँगी ताकि ये टोटली सेट हो जाए एंड खुला खुला रहता है तो अच्छा भी लगता है। तो मैंने यहाँ पे झाड़ू भी लगा लिया है। अब ये जो सारे सामान है जो कि बैग्स में भरे पड़े हैं एंड वो जो वाइट प्लास्टिक आप लोगों को दिख रही है उसमें सारे जूते हैं जो कि हम लोग विलेज में लेके गए थे एंड वहाँ से आने के बाद मैंने इनको अभी तक निकाला ही नहीं, तो यूज़ नहीं हो रहा है इसलिए मैं नहीं निकाल रही हूँ, तो वह मैं ऐसे ही रख दूँगी। तो ये जो पोर्शन है वो भी हमारा सेट हो चुका है। तो जैसे कि यहाँ का सेट हो चुका है तो मैं हाथों हाथ पोछा भी लगा लूँगी ताकि ये जो पोर्शन है पूरा हमारा क्लीन हो जाए। तो गाइज़ ये जो ब्लॉग था ना इसको मैं डिवाइड कर रही हूँ क्योंकि ब्लॉग हो चुका है ऑलमोस्ट बहुत ज़्यादा लेंदी एंड और भी पोर्शन है इसका, बट उसको मैं नेक्स्ट ब्लॉग में शेयर करूँगी क्योंकि अभी हो चुका है ब्लॉग हमारा बहुत ज़्यादा लेंदी। तो मैं आज के जो इस क्लीनिंग ब्लॉग को करती हूँ यहीं पे एंड। कल के ब्लॉग में आप लोगों को बाकी का क्लीनिंग रूटीन देखने को मिलेगा जो कि और ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोगों को। इन डिटेल्स में क्लीन रूटीन शेयरिंग करती हूँ ना मैं आप लोगों के साथ, तो आप लोगों को अच्छा लगता है। होप आज का ब्लॉग भी आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। Wait for the next part of this blog. Hope आप लोगों को आज का जो छोटा सा ब्लॉग है मेरा क्लीनिंग ब्लॉग, जिसको मैंने बहुत हद तक छोटी करने की कोशिश की है, तो आई थॉट कि अचीव हुआ होगा, कोशिश जो थी मेरी फुलफिल हो चुकी होगी। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हो कि यहाँ का जो क्लीनिंग मतलब जो निकला हुआ है कागज़ वागज एंड सारी चीज़ें, वो मैंने इस पन्नी में भर दिया है क्योंकि नेक्स्ट डे आने वाले हैं कचरा वाले, तो उसमें दे दूँगी ताकि हम लोग बाहर इस चीज़ को ना फेंक पाए एंड हमारा सराउंडिंग्स गंदा ना हो। तो इसके बाद से ही मैं कल का ब्लॉग को स्टार्ट करने वाली हूँ। होप आप लोगों को अच्छा लग रहा होगा। कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एंड ऐसे ही आप लोगों को अगर क्लीनिंग्स ब्लॉग्स देखने हैं भी इन फ्यूचर तो भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाओ, रेड सब्सक्राइब बटन प्रेस करके पास के बेल आइकन को प्रेस करके ऑप्शन ज़रूर रखिएगा ऑल, ताकि हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल पाए। तो चलिए गाइज आज के ब्लॉग को मैं यहीं एंड करती हूँ। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में, इसके नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए bye bye, lots of love and thank you for watching.